देखो ये वाला जो transition है ना इसे मनोज देने अपनी most popular वीडियो में use किया था sound को यहाँ पे बीच में रखना, वीडियो के शुरुवात में ही इसे on कर देना YouTube को बताना बहुत जुरूर है कि वीडियो किस टॉपिक पर नहीं तो reach down कर देता YouTube वीडियो की ये transition और ये sound special fact वीडियो के लिए है, इसे हलके में नहीं लेना ये वाला sound हर को यूज करता है, मनोज दे, जुन्नू की take, टेकनिकल योगी, smart support, YouTube बावा और खुद YouTube वाला भी अब तक किसी ने इतना detail में editing नहीं सिखाया है, जितना detail इस वीडियो में है, अब तो सिख जाओ editing अभी के time fact short videos में इतना ज्यादा competition बढ़ गया ना, कि तुम्हें audience के millisecond का भी ध्यान रखना होगा नहीं तो वो तुम्हारी वीडियो को तुक्के से scroll करने में जरस अभी देर नहीं करेंगे तो अब सवाल या आता है, कि हर एक mili second को ध्यान में रखते हुए, वीडियो editing करें तो करें कैसे बताता हूँ, लेकिन उससे पहले यह जान लो कि आज जब यह video में shoot कर रहा हूँ, तो YouTube पर कोई ऐसा video नहीं है, जिसमें तुम्हें इतना detail में editing सिखाया गया हो तो तुमने जब इस video पर click कर दिया है, तो मैं तुमसे वादा करता हूँ, कि तुम्हारा एक भी second बरबाद नहीं होगा तो जैसे किसी भी काम को करने के लिए के strategy होती है, वैसे तुम्हें भी video editing करते समय कुछ strategy को follow करना होगा वो strategy यह है कि तुम्हें अपनी video को हमेशा या formula में edit करना है, जिसमें first part में 1 to 1 का ratio रहेगा और second part में 9 to 16 का ratio रहेगा हाँ, 9 to 16 में final video रहनी चाहिए, इससे video की reach बहुत ज्यादा जाती है अब एक बार इस image पर नज़र डालो और ध्यान से देख लो कि first part में क्या करना है और second part में क्या करना है उसके बाद practically मैं तुम्हें करके दिखाऊंगा तो देखो, first part में simply 4 step को follow करना है जिसमें 1 to 1 वाला ratio लेकर पहला voice को add करना, दूसरा one cut, one similar creep, तीसरा similar overlay और चौथा similar sound effect बस first part में यही 4 step को follow करना है, उसके बाद video को export कर लेना है उसके बाद second part में वो export video को add करना, फिर background music, story text, timeline duration अब अगर तुम्हें लगता होगा कि यह सब तो आटे में से मैदा निकालना जतना मुश्किल है तो brother मैं बस इतना ही कहूँगा कि इस video को ध्यान से देखो और बाकी सब बातें हम लोग video के end में करेंगे तो या formula photo का एक screenshot ले लो, video की quality बढ़ा कर या फिर telegram से ले लेना तो इस formula के हिसाब से part 1 में सबसे पहले 1 to 1 वाला एक ratio लेना है उसके बाद first step में voice को add करना है, तो यह रहा हमारा voice अब first step complete हो चुका है, अब उसके बाद second step है one cut, one similar clip अब एकदम आराम से देखना ज्यादा tension ने लेना सब समझ आज आएगा तो देखो one cut, one similar clip का मतलब क्या है तो उसको जानने से पहले अपना voice सुनो कि voice क्या है और उसमें कितना cut लगेगा एक बेहतरीन वीडियो बनाने के लिए उसको professional तरीके से तो edit करना ही होगा तो एक बार voice सुन लेते हैं पहले और उसमें cut देखते हैं कि कितना है क्या आपको पता है कि YouTube पर एक मिनट में कितने घंटे की वीडियो अपलोड होती है तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि YouTube पर एक मिनट में 500 गंटे से भी जादा की वीडियो अपलोड होती है और वहीं उसी एक मिनट की वीडियो से YouTube का 23 लाक से भी जादा की अर्निंग होती है तो अगर अब तुमें समझ नहीं आया कि इसमें कितना कट है तो मैं बता देता हूँ कि इसमें 4 कट है जिसमें पहला कट है कि क्या आपको पता है YouTube पर एक मिनट में और दूसरा कट है कितने घंटे की वीडियो अपलोड होती है और 3 कट यह है और 14 कट यह है बस आपको इसी को समझना है आपको यह समझा जाएगा तो आप एडिटिंग बड़े असानी से ही कर लोगे तो मैं पहली लाइन से ही आपको समझाता हूँ तो कट का मतलब यह हुआ कि जिस चीश के बारे में आप बात कर रहे हो और उस चीश के बारे में आप क्या बात कर रहे हो जैसे क्या आपको पता है कि YouTube पर एक मिनट में कितने घंटे की वीडियो अपलोड होती है इसमें दो बात है, पहला YouTube और दूसरा वीडियो अपलोड देखो इसमें तुम्हें ध्यान से समझना है, इसमें तुम्हें कीवर्ड को पकड़ना है इसमें दो कीवर्ड है, पहला YouTube और दूसरा वीडियो अपलोड इसका मतलब इस वीडियो के पहले टेक में ही दो कट है इसमें पहला कट है क्या आपको पता है यूटूब पर एक मिनिट में और दूसरा कट है कितने घंटे की वीडियो अपलोड होती है अब अगर अबी भी समझ नहीं आ रहा है तो जैसे मान लो आप ताज महल के उपर वीडियो बना रहे हो और उसकी लाइन कुछ ऐसी है क्या आपको पता है ताज महल को बनवाने में टूटल कितना खर्चा आये था अब इसमें देखो क्या आपको पता है ताज महल को बनवाने में यह हुआ पहला कट और टोटल कितना खर्चाया था यह हुआ दूसरा कट अब इसी तरीके से जो भी तुम्हारा फैक्ट होगा उसी को अलग अलग कट में डिवाइट कर देना एक वो जिसके बारे में बात कर रहे हो और दूसरा वो उसके बारे में जो बताने वाले हो यह एकदम सिंपल तरीके से मैंने बताया है जरसा भी टेकनिकल टर्म का मैंने यूज नहीं किया है जिससे आपको आसानी से समझ आ जाए अब जिससे समझ नहीं आया होगा वो फिर से वीडियो को पीछे करके ध्यान से देख लो सब समझ आ जाएगा क्योंकि यह जानना सच में बहुत ज़्यादा जरूरी है इसी फर्मूले पर सब लोग वीडियो को इडिट करते हैं जिस दिन तुम्हें यह समाझ आ जाएगा ना उस दिन किसी की भी वीडियो से कंपेर करके देख लेना इस फर्मूले को तो अब यह सिकंड फर्मूला में वन कट वन सिमलर क्रिप है इसका मतलब क्या है तो इसका मतलब यह है कि पहले कट में जो बात हुई है या जिस चीज़ पे बात हुई है उसकी वीडियो या उससे रिलेटेड वीडियो लगाना होगा अगर वीडियो नहीं है तो फोटो भी चलेगा लेकिन उसी से मैच करनी चाहिए अब इडिटिंग पे आते हैं जैसा कि मैंने बताया पीछे उसी हिसाब से किया आपको पता है कि यूटूब पर एक मिएट में यह इसका पहला कट हुआ तो फॉर्मूलर के हिसाब से one cut one similar clip मतलब इससे मिलती-जूलती clip लगानी होगी तो चलो अब किलिप लगाते हैं तो क्या आपको पता है यह एक किस्टन है और इसमें पूछने वाला या सोचने वाला वीडियो लगेगा और किस्टन मार्क वाला ओभर ले लगेगा तो पहले सोचने वाला वीडियो लगा लेता हूं तो देखो यह वीडियो सोचने वाली वीडियो है अब सबसे पहले इस वीडियो पर टच करके यहाँ पैं अड्जूम में किलिक करके इसे फूल करना 1 इस्ट वण रेशियो में और यहाँ इकुवल पर दो बार किलिक करके एंड पोजिशन में आना है और यहाँ वीडियो को थोड़ा राइट साइड स्क्रॉल कर देना है जिससे वीडियो मूव होगी और अगर आप वीडियो की जगा फोटो यूज करते हो तो उसमें विखास कर या सेटिंग करना बहुत ज़रूरी है अब आपको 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 पता है कि यूटूब पर एक मिनिट में कितने गाइट और उस कट पे रोग देना है के कट का मतलब क्या है और फिर इसके बाद काइन माश्टर के कट में जाकर ट्रिम टू राइट आफ पले हेट कर देना एक सिंपल एडिटिंग के लिए ध्यान से इसी स्टेप को फोलो करना है पहला विडियो को जूम करना, दूसरा इस्पीट बढ़ाकर विडियो कट कर देना तो आप one cut one similar clip complete हो चुक है अब दूसरा कट है कितने गंटे की विडियो अपलोड होती है मतलब इससे related विडियो किलिप लगानी है तो जैसे तुम आप सोचो कि इस से related video क्या हो सकती है तो वैसी video जो shoot हो रही है या video upload हो रही है उस step की video उसमें अच्छे से shoot करेगी तो जलदी से उस type की video add करते हैं तो या video इस cut से similar है तो इस video में भी वही step को follow करना है सबसे पहले इसको zoom करना है अच्छे से और दूसरा इसकी speed को बढ़ा कर cut कर देना है अब next point है आपकी जानकारी के लिए बता दूँ तो इसमें कोई team understanding वाला video clip चाहिए क्योंकि इसमें आप बताने की बात हो रही है मतलब कुछ समझाने की बात हो रही है तो उसी तरीके से सारे point में cut and zoom करना है अब सभी point में मैं अतना detail से बताऊँगा तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी आपको उतना तो adjust करना होगा आप लोग उतना देखकर adjust कर लेना क्योंकि सभी point सेम है तो अब आगे चलते हैं अगला point है उसी एक minute की वीडियो से तो इसे भी ऐसा ही करना है वीडियो वाली similar clip import करके zoom and speed cut तो अब second step complete हो चुका है और अब third step में है similar overlay तो अब जानते हैं कि overlay क्या है मतलब ऐसे समझो कि वीडियो के उपर जो भी चीज लगाते हो जैसे text, photo, animation जो भी वीडियो के उपर हो उसे overlay कहते हैं और similar overlay वो हुआ जो कि main word हो वीडियो का जैसे इस वीडियो में main word है YouTube, 1 minute, video, earning यह सब इस वीडियो का main word हुआ अब इससे related overlay यानि photo, text, animation लगाऊंगा तो वो हुआ similar overlay I hope कि आप लोग एकदम आराम से समझ रहे होंगे मैं एकदम simple तरीके से समझा रहा हूँ आपको अब इससे related overlay यानि photo, text, animation लगाऊंगा तो वो हुआ similar overlay तो आप देखते हैं कि यहाँ पे कौन सा overlay लगेगा कि आपको पता है कि यूटूब पर एक minute में किता तो वही same इसमें किश्चन है तो किश्चन मार्क वाला overlay लगेगा तो यह है किश्चन मार्क वाला overlay तो सबसे पहले इसके size को full करते हैं अभी एकदम normal overlay है अभी यहाँ से ध्यान से देखना इसे मैं कैसे animate करता हूँ और इसको कैसे मैं change करके attractive बनाता हूँ तो सबसे पहले इस पे click करना और यहाँ blending में आकर इसको screen कर देना उसके बाद layer में जाकर एक photo add करना और इसके color को red कर देना फिर इसके opacity में जाकर इसको 50% तक कर देना फिर इसको send to backward कर देना अब उसके बाद इस overlay पे click करके यहाँ adjustment में आना और इसके saturation को 15 कर देना और इसके vibrance को 5 कर देना और temperature को 100 कर देना और फिर finally सबसे नीचे आकर इसको 13 कर देना इसको एकदम 13 ही रखना है ध्यान से इसको एकदम 13 रखना है ध्यान से एक भी point आगे पिछे नहीं करना और boom यह देखो इसका color change हो गया है अब केतना attractive लग रहा है अब इस लाल photo को copy करके इसके color को black कर देना और फिर इसको YouTube के पास रख देना क्योंकि जब YouTube बोल रहा हूँ तो इस time similar overlay आना चाहिए और overlay highlight हो इसके लिए background में black layer लगा देना है तो अब यहाँ पे YouTube word है तो इससे similar overlay add करना है तो अब मैं YouTube का photo या logo add करता हूँ तो इससे मैंने खुद बनाया है pixel lab में especially video के लिए अब इसको भी तुम्हें यहाँ पर ध्यान से देखना है मैं अब इसमें in animation लगाऊंगा लेकिन वो वाला animation नहीं जो normally काइन माश्टर में रहता है इसमें professional in animation लगाना है तो अब देखो कैसे लगेगा तो अब तुम्हें देखना है कि तुम्हें exact किस point पे रखना चाहते हो overlay को उसी point पे video को रोक कर उससे थोड़ा left side बढ़ा कर जैसे screen पे दिख रहा है वैसे ही करना उसके बाद उससे जतना बड़ा रखना चाहते हो उतना बड़ा रख कर इस key में जाकर एक बार पलस दबा देना अब बिना कुछ किये इसके शुरुआत में आकर इस overlay को छोटा करना है और 45 degree पे right side जुका देना है अब अगर animation solo है तो इसको right side से छोटा करना है ये सब काम की के अंदर ही करना तो अब YouTube का overlay हो गया है उसके बाद एक मिनट का overlay लगाना है हर एक word to word overlay लगाना है जिससे आपका video engaging हो और audience जरा भी bore नहीं हो और मैं भी ऐसे ही editing करता हूँ I know कि इसमें time लगेगा लेकिन आपको यह करना ही होगा audience को रोकने के लिए अगर आप face दिखाते हो तो थोड़ा कम editing करोगे तो भी चलेगा लेकिन आप face नहीं दिखाते हो तो जवर्दस editing करना होगा word to word I hope कि आप मेरी बातों से relate करते होगे तो अब इसमें भी in animation देना है लेकिन normal वाला नहीं professional वाला और आप professional in animation देना तो सेखी गये होगे पिछले clip से तो उसी तरीके से इसमें भी in animation दे देना अब पहला cut का सारा overlay complete हो चुका है तो अब आगे की length को cut कर देना है अब देखो अब तुमें ध्यान से cut करना है जिसमें pin नहीं लगावा है उसको normally cut कर देना जैसे भी cut करना चाहते हो लेकिन जिस overlay में pin लगा हुआ है जहां से cut करना चाहते हो वहां से पहले उसको दो भाग में काट दो उसके बाद जो फालतू का part है उसको cut कर दो तो अब पहला cut complete हो चुका है और इसी तरीके से बाकी के सारे cut में overlay लगाना है main word पे और जहां पे जरूरत नहीं overlay की वहां नहीं भी दोगे तो चलेगा जैसे मैं second वाला चोड़ रहा हूँ तो अब यहां तिसरा cut में overlay लगाना है अब जो जो overlay similar है वो पीछे वाले overlay को copy करके ले लेना और जो नया है उसे import कर लेना तो अब जैसे मैं सभी में करके नहीं दिखाऊंगा वरना वीडियो बहुत ज्यादा lengthy हो जाएगा बाकी के cut में भी वही सेम तरीके से overlay लगेगा तो अब अगर तुम्हें फिर भी समझ में नहीं आया तो वीडियो थोड़ा पीछे करके पहला वाला cut का overlay देख लेना तो सब समझा जाएगा overlay में main professional in animation होता है उसे बस सही से लगाना और बाकी sound effect में maintain हो जाएगा तो अब बाकी का जो overlay बचा है उसे भी मैं उसी तरीके से लगा लेता हूँ तो अब एक बार इसे सुनते हैं ध्यान रहे कि अभी इसमें sound effect और transition effect बाकी है अभी तो बस वीडियो और overlay लगा है क्या आपको पता है कि यूटूब पर एक मिनिट में कितने घंटे की वीडियो अपलोड होती है तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि यूटूब पर एक मिनिट में 500 घंटे से भी जादा की वीडियो अपलोड होती है और वहीं उसी एक मिनिट की वीडियो से effect लगाना है बस दो जगे एक overlay के पास और दूसरा transition effect के पास तो सबसे पहले वाले overlay से शुरुआत करता हूँ अब यहाँ पे ध्यान देना कि sound effect professional तरीके से कैसे लगाता हूँ क्योंकि यह बहुत जरूरी होता है वीडियो के लिए जहाँ जहाँ पे ध्यान देनी की बात होती है मैं बोल दे रहा हूँ ध्यान देना तो वहाँ पे ध्यान दिया को रोगाई से वो point बहुत जरूरी होता है तो जिस भी overlay पे sound को लगाना है उसी पे playhead को रखकर sound effect को import करना तो fact video के लिए मैंने सारा sound effect तो देही दिया है पिशली वीडियो में उसी में से मैं use करूँगा और अगर वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना अब देखो वैसा overlay जिसमें की लगा हो उसमें यह 14 नमबर वाला sound effect मैं use करूँगा हाँ सिर्फ वैसा overlay जिसमें की लगा हो अब तुम्हें ध्यान से देखना है यह जो दो की है उसके बीच में तुम्हें यह sound के graph को रखना है यह जो sound का graph है overlay के pin के बीचे बीच में रहेगा मतलब यह जो sound का graph है यह जो आप देख रहो यह overlay के pin के बिचो बीच में रहेगा तब ही यह perfectly match करेगा overlay के in animation से ठीक है गाई अब उसके बाद दूसरे overlay में चलते हैं वैसा overlay जिसमें key नहीं है तो उसमें या तो pop वाला sound effect यूज़ कर लो तो जैसे यहाँ पे जरूरत नहीं है transition effect की तो मैं यहाँ पे नहीं लगाता हूँ तो उसके बाद वाली पे लगा लेता हूँ तो यहाँ पे मैं chromatic zoom वाला first transition यूज़ करूँगा और बाकी तो मैंने fact video के लिए जतना भी important transition effect हो सकता है इसमें transition के बीच में playhead को रखकर sound के graph को बीचे बीच रखना है तो यह set हो जाएगा फिर से एकदम ध्यान से देखो जैसा screen पे मैं कर रहा हूँ transition के बीच में playhead को रखकर sound के graph को बीचे बीच में रखना है तो यह एकदम perfectly set हो जाएगा तो अब उसके बाद है next overlay इसमें sound लगाना है तो इसमें वही key का use किया गया है तो वही वाला sound use कर लूँगा जो पीछे वाले overlay में किया था तो अब इसमें बाकी का सारा sound effect उसी तरीके से लगेगा जैसे पहला लगा था और बाकी sound effect उमें तीन तरह का ही लगाना है और बस तीन जगाना है एक वैसा overlay जिसमें key का use किया गया है और दूसरा बिना key वाला overlay और तिसरा transition effect पे बस यही तीन जगाए पे तीन अलग अलग sound effect का use करना और हर एक cut पे यही तीन तरह का sound copy paste कर देना और अगर तुम चाहो तो नया sound भी लगा सकते हो लेकिन इसमें खामका टाइम लगेगा वही तीनों को उसकी जगा के हिसाब से copy paste कर देना तो time बहुत बच जाएगा अब देखो पहले ही cut में जतना मेनत लगना होता है उतना लगती है क्योंकि इसमें नया overlay लगाना होता है और नया sound effect और बाकी का तो सारा copy paste होता रहता है क्योंकि बहुत सारा word match करता है जिसमें same overlay और same sound effect लगा सकते हो वही वाला copy करके मैंने वो सारा sound effect तो देही दिया है वो तुम देख लेना अपने time के according क्योंकि तुम्हें same sound यूज़ करना है या सभी cut पर different different अब इसके बाद last वाला transition बच रहा है इसमें 3D transition के अंदर strip वाला transition यूज़ करूंगा और इस trap का transition में 19 number वाला sound effect यूज़ कर लेना इसलिए मैं direct number यूज़ कर रहा हूँ कि ये वाला sound यूज़ कर लेना वो वाला sound यूज़ कर लेना तो जो भी नए भाई हैं वो वाली वीडियो देख लेना और वो सारा sound effect आप लोग भी download कर लेना अब मैं आपका ज्यादा time नहीं लोगा इसमें भी बाकी के method सेम ही है देखो guys इसी तरीके से सभी cut पे transition effect और उसके साथ sound effect यूज़ कर लेना और सभी overlay पे वैसे ही sound effect का यूज़ कर लेना बस वो की वाली बातों को ध्यान में रखते हुए अब इतना करने के बाद आपको सीधा अपने वीडियो को export कर लेना है बिना background music का use किये हाँ background music second part में लगाना है अभी बस इतने ही पे वीडियो को export कर लेना है क्या आपको पता है कि youtube पर एक minute में कितने घंटे की वीडियो upload होती है तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि youtube पर एक minute में पाउन से भी जादा की वीडियो upload होती है और वहीं उसी एक minute की वीडियो से youtube का 23 लाग से भी जादा की earning होती है गाईज अगर आप लोग यहां तक आ चुके है तो इसका मतलब आप बहुत hard working person है जिनका learning mindset है इसी passion से आप कुछ भी achieve कर सकते हैं तो गाईज एक बार comment section में जाहिन लेखें जिससे मुझे पता चलेगा कि वो hard working person में कौन-कौन शामिल है तो अब चलिए चलते हैं आज के वीडियो के second part में तो गाईज वीडियो export करने के बाद new project लेना और अब 9-16 वाला ratio लेना क्यूंकि इससे वीडियो की reach ज्यादा जाती है और final वीडियो यही रेशियो में रहना चाहिए और first part वाली वीडियो को यहां पे import करना उसके बाद अपनी एक अच्छी सी background music एड़ करना जो वीडियो पे suit करे और अगर तुमारे पास अच्छी background music नहीं है तो 30 background music especially fact वीडियो के लिए मैंने description में link दे दिया है वहां से download कर लेना अब ध्यान से देखो background music एड़ करने के बाद तुम्हें सबसे पहले उसके volume को 25 से 30 के आसपस रखना है उसके बाद जहां पे तुमारा पहला overlay है वहां पे volume envelope में जाकर एक पलस दबा देना उसके बाद starting में आकर एकड़म sound को zero कर देना जैसे मैं कर रहा हूं उसी तरीके से और उसके बाद जब दूसरा transition start हो वहां पे अगल बगल एक pin लगा कर बीच का sound कम कर देना कुछ इस टाइप से मैं बता रहा हूं तो देखो गाइज अब वीडियो काफी बड़ी हो गई है और मैंने आल्रेडी स्टोरी टेक्स्ट एंड टाइम लेंड डूरेशन के ऊपर वीडियो बनाया है जिसका लिंक तुम्हें डारेक्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और गाइज मैं जो बीच-बीच में sound and transition effect के बारे में बात कर रहा था उस वीडियो का अगर आपने नहीं देखा है तो गाइज यह वाली playlist पर किलिक किजिए इसमें fact creator से related सभी videos है जिससे आपको बहुत help होगी and guys अब इस वीडियो को एक like कर देना guys क्योंकि एतना तो मैं deserve करता हूँ guys बहुत महनत लगी इस वीडियो में guys so I hope you understand and also I hope you like this